नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल जैस टॉपिक स्टडी में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम 20 एनिमल्स नेम यानि 20 जानवरों के नाम हिंदी और अंगरेजी में पढ़ने वाले हैं समझने वाले हैं बहुत ही सिंपल तरीके से तो अगर आप इंट्रेस्टेड हैं सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक पूरा जरूर से देखिएगा चलिए सुरू करते हैं चलिए दोस्तों हमारा जो पहला नाम है उसको पढ़ते हैं तो पहला है हमारा देखिए C.O.W. Cow. Cow means होता है गाय. ठीक है? नमबर दो पे आता है B.U.F.A.L.O. Buffalo. Buffalo means क्या होता है? Buffalo means होता है भैस. ठीक है? नमबर तीन पर आता है H.O.R.S.E. Horse. Horse means होता है घोड़ा. आपने सुना ही होगा Horse means घोड़ा. ठीक है? चलिए अगला है हमारा D.O.N.K.E.Y. क्या हो गया? डंकी. डंकी means होता है हमारा गधा. ठीक है? डंकी means गधा. अगला देखते हैं पांचवा. पांचवा देखिए क्या है? P.I.G. क्या होता है? पिग. पिग यानी होता है सुर. ठीक है? जैसे हम किसी से बोलते हैं You are pig. मतलब की तुम सुर हो. ठीक है? चलिए. आगे बढ़ते हैं. अगला देखते हैं. यहाँ पर है छटवा. ठीक है? G.O.A.T. गौट. गौट मींस होती है बकरी. ठीक है? गौट मींस क्या होती है? बकरी. ठीक है? इसके बाद में आता है अगला. S.H.E.P. सीप. सीप यानी होती है भिड. अच्छा आपके मन में एक सवाल आ रहे होगा कि भईया जैसे यह क्या है बकरी. ठीक है? तो बकरा को क्या बोलते होंगे? तो बकरा को क्या बोलते हैं? M.A.L.E. मेल गौट. ठीक है? मेल गौट यानी की बकरा और फीमेल गौट य Lion. L-I-O-N. लाइन यानी सेर. ठीक है? चलिए. इसके बाद में आता है P-I-G-E-R. Tiger. Tiger मतलब होता है बाग. ठीक है? Tiger मतलब होता है बाग. अच्छा बागिन को क्या बोलेंगे? बागिन को बोलेंगे फीमेल टाइगर. ठीक है? इसके बाद में आता है दसवा. E-L-E-P-H-A anti elephant, elephant मतलब होता है हाथी ठीक है, यह हो गया हमारा हाथी, ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं हमारा, यहां पर 11 है, F-O-X fox, fox मतलब होता है, लॉमडी ठीक है, fox मतलब क्या होता है लॉमडी, बारवा है हमारा, B-E-A-R beer, beer यानि होता है भालू, यहां पर पीने वाला भीर नहीं है, ठीक है, इसके बाद में आता है हमारा तेरवा, डीर, डीर मतलब होता है, हिरण, ठीक है, बन्दर, इसके बाद में आता है हमारा पंदरवा, D-E-E-R Deer Deer मतलब होता है हिरन ठीक है? Deer मतलब हिरन ठीक चलिए आगे बढ़ते हैं अगला है सोलवा G-I-R-A G-I-R-A D-E-F-E क्या हो गया? जिराफ जिराफ मतलब होता है जिराफ जो लंबी गर्दन वाला होता है हिरन की तरह वो क्या होता है जिराफ अगला है सत्रवा J-A-C-K-A-L J-K-A-L J-K-A-L मतलब क्या होता है C-R ठीक है? इसके बाद में C-R को हिंदी में सुद्ध हिंदी में बोलते है लड़ाईया अगला है हमारा अठारमा H-Y-E-N-A हैना हैना मतलब होता है लकड बग्घा ठीक है? लकड बग्घा अगला है हमारा 19 वा C-A-M-E-L केमल केमल मतलब होता है उंट ठीक है? केमल मतलब उंट और उंटनी को क्या बोलेंगे? female, केमल अगला है हमारा यहाँ पर बीसवा P-A-N-T-H-E-R पैंथर पैंथर यानी क्या होता है? तेंदुवा ठीक है? पैंथर मींस तेंदुवा तो यह थे हमारे बीस एनिमल्स नेम जो हमने हिंदी और अंग्रेजी दोनों में समझ लिए हैं अगर आपको समझ में आ गए हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजे अपने दोस्तों के साथ में सेर कर दीजे और अगर आपको पढ़ाने का तरीक अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना मत भूलेगा चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत